एमएसपी को लेके जो कोई भी किसी तरह का विरोधाभास नहीं है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस ये केंद्र सरकार द्वारा तय किया जाता है और इसके ऊपर कहीं भी किसी तरह का कोई खतरा नहीं है। कुछ पॉलिटिकल मजबूरियां हर आदमी की होती हैं।
है।
देखिए, मंडी का जो एक आड़ती है, जो आड़ती एक बिचौलिए का काम करने वाला है, वो बिचौलिए को इस बिल से निकाल दिया। किसान अपने फसल को कहीं भी किसी भी भाव में अपनी मर्जी से किसी को भी बेच सकता। आड़ती को खत्म नहीं किया, उसकी अनिवार्यता को खत्म किया।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Arth Parkash TV, संवाद दिनेश के साथ कार्यक्रम में आपका स्वागत है। देश का किसान आज खेतों से निकलकर सड़कों पर है, नारे लगा रहा है, आंदोलन कर रहा है। कारण, भारतीय जनता पार्टी केंद्र सरकार द्वारा कृषि बिल, कृषि विधेयक, जिसको लेकर आज देश का किसान, खासकर पंजाब और हरियाणा में आज देश में जो हालात बने हुए हैं, यह सभी हम जानते हैं कि जिस कदर पिछले कुछ अरसे से किसानों ने एक आंदोलन के रूप में इस कृषि विधेयक का भरपूर विरोध किया है और अब ये जारी है। हालांकि ये बात और है कि सदन में इसे पारित कर दिया गया है, बावजूद किसान अपनी मांगों को लेकर टस से मस होने को राजी नहीं है। इसके ऊपर बहुत से ऐसे विरोधाभास हैं जिसे जताया जा रहा है, कहा जा रहा है कि ये किसान हितैषी नहीं है, इसमें बहुत सी खामियां, खामियां हैं और कहीं ना कहीं किसानों को बर्बाद करने के लिए बिल पेश किया गया है, जैसा कि विरोधी पार्टियां आन-, अ, इस पे आरोप लगाती आई हैं। इसी विषय पर हमारे साथ आज चर्चा करने के लिए हैं भारतीय जनता पार्टी चंडीगढ़ से प्रवक्ता कैलाश जैन साहब। जैन साहब नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार, धन्यवाद जी।
जैन साहब, आपकी पार्टी भारतीय जनता पार्टी, आप प्रवक्ता, केंद्र सरकार में पिछले दिनों कृषि बिल पेश करती है, वहां पेश करती है और यहां सड़कों पे किसान खड़ा हो जाता है इसके विरोध में, क्या कारण है?
जी। किसान खड़ा हो जाता है ऐसा नहीं है। सही मायने में कि ये जो बिल बनाया है, जो पेश किया है, तीन बिल हैं ये बेसिकली। एक तो है जो कृषक उपज व्यापार व वाणिज्य संवर्धन और सुविधा बिल 2020। दूसरा जो बिल है वो है कृषक सशक्तिकरण एवं संरक्षक कीमत आश्वासन और कृषि सेवा करार बिल 2020। तीसरा है आवश्यक वस्तु अधिनियम संशोधन बिल 2020।
जी।
तीन बिल बेसिकली पास किए, जो पेश किए गए हैं और लोकसभा में पास भी हो गए हैं, दो उनमें से पास हो गए, एक और हो जाएगा।
ये जो बिल है ये बिल्कुल किसान के हित में है। किसान के हितों को नज़र रखते हुए इस बिलों को पेश किया गया है। सबसे बड़ी देखें, इसमें जो सबसे बड़ी बात इन तीनों बिलों में जो है, किसानों के लिए एक बहुत बड़ी चीज़ छोड़ दी, जो किसानों को अपनी जो फसल थी वो मंडी में बेचने के लिए जाना पड़ता था। अब वो मंडी में बेचने की बाध्यता को ख़त्म कर दिया गया है, जो किसानों के लिए बहुत बड़ी एक राहत है। किसान मंडी में जाता था, आड़ती को कमीशन देना होता था, मंडी शुल्क देना पड़ता था, आने जाने का खर्चा देना पड़ता था, बहुत सारे ऐसे खर्चे देने पड़ते थे जो किसान को मंडी में देने पड़ते थे। उन सबसे राहत मिलेगी, किसान को अपना पैसा ज़्यादा मिलेगा। तो आप ये नहीं कह सकते भी किसान विरोधी है, तो किसान के हित का विरोध है। इसमें किसी भी तरह से एमएसपी को लेके जो कोई भी किसी तरह का विरोधाभास नहीं है, कहीं कुछ ऐसा नहीं है।
एमएसपी को लेकर इतना बड़ा विरोधाभास क्यों है?
ये सिर्फ अपोजिशन की चाल है। अपोजिशन वाले लोग, किसान, हमारे देश का किसान बहुत भोला किसान है। किसान वो इस चीज़ को नहीं समझ पा रहा कि सच्चाई क्या है। लोग जो भड़का देते हैं, जो अपोजिशन वाले भड़का देते हैं, पॉलिटिकल मोटिव है उन लोगों को जो भड़काने वाले हैं, उनके पीछे उनका पॉलिटिकल मोटिव है, उनको भड़का देते हैं और किसान सड़कों पे आ जाते हैं।
कैलाश जी, आपने अपोजिशन की बात करी,
असलियत जो है, असलियत जो है, असलियत ये है कि एमएसपी की जहाँ तक बात, हमारे केंद्रीय मंत्री इवन प्रधानमंत्री जी ने बार बार कहा है, एमएसपी जो केंद्र सरकार द्वारा तय की जाती है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस, ये केंद्र सरकार द्वारा तय किया जाता है और इसके ऊपर कहीं भी किसी तरह का कोई खतरा नहीं है। कोई भी जो खरीदार है एमएस से एमएसपी से कम नहीं खरीद सकता किसी भी किसान की फसल को, कोई विरोध है ही नहीं। तो जबरदस्ती विरोध बनाने वाली बात है किसी भी तरह।
आपने अपोजिशन की तो बात कर दी, लेकिन अभी दो दिन पहले भारतीय जनता पार्टी का घटक दल अकाली दल, जो कि दशकों से भारतीय जनता पार्टी के साथ मिलकर चुनाव लड़ता आया है, राजनीति करता आया है, और अपने केंद्रीय मंत्री HarsimratKaur बादल इस्तीफा देती हैं इसी किसान विरोधी बिल को लेकर, तो इसे कैसे देखते हैं आप?
देखिए देखिए मैं देखिए HarsimratKaur बादल जी एक बड़ी नेता हैं, केंद्र में मंत्री थी, उन्होंने किस बात से किया वो उनकी अपनी मजबूरी हो सकती है।
आपने अपोजिशन पार्टी का तो कह दिया कि उन्होंने तो राजनीति करनी है अपनी,
कुछ पॉलिटिकल मजबूरियाँ हर आदमी की होती हैं। पंजाब की, क्योंकि अकाली दल बेसिकली पंजाब में राजनीति करता है, पंजाब अकाली दल की अपनी कुछ राजनीतिक मजबूरियाँ हैं जिनके चलते शायद उन्हें ये कदम उठाना पड़ा।
तो आप ये कहना चाह रहे हैं,
शुरुआत में आप ये देखिए, कि उन्होंने भी इस बिल का विरोध नहीं किया था पहले। अब जब, अब अगले साल पंजाब में इलेक्शन होने वाले हैं, पंजाब के किसानों को ऊपर कहीं ना कहीं किसानों का, पंजाब की राजनीति में किसानों का बहुत बड़ा हाथ रहता है, तो उसको आपस में पैसिफाई करने के लिए
तो आप ये कह रहे हैं राजनीतिक राजनीतिक फायदे के लिए ये इस्तीफा दिया गया है।
किसी हद तक कह सकते हैं, किसी हद तक कह सकते हैं कि राजनीतिक मजबूरियों की वजह से ये फ़ायदा नहीं कह सकता, मैं मजबूरियां कह सकता हूँ। राजनीतिक मजबूरियों की पूर्व राजनीतिक,
पर पूर्व केंद्रीय मंत्री ने यह आरोप लगाए बाकायदा कि इसे अगर एक बार कमेटी में भेज दिया जाता, सजेस्ट कमेटी में भेज दिया जाता, हमने मांग यही रखी थी केंद्रीय मंत्री से और प्रधानमंत्री जी से कि इसे सजेस्ट कमेटी में एक बार भेजा जाए, लेकिन नहीं माना गया।
लेकिन इसका नहीं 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 इसका मतलब तो साफ है, वो इस बिल के विरोध में नहीं है, वो इस बा, इस बात के विरोध में है कि उनको केंद्रीय कमेटी में ये ये यही नहीं नहीं खामियों के लिए भेजा जाता तो ज़्यादा अच्छा रहता।
नहीं, उन्होंने यही बात कही है कैलाश जी, उन्होंने यही बात कही है कि इस बिल में जो खामियां थी उसके लिए सजेस्ट कमेटी में भेजा जाए इसे।
वो इस वजह से नाराज़ हो गई, शायद हो सकता है इस वजह से नाराज़ हो गई हो कि उसको कमेटी में नहीं भेजा इसलिए से नाराज़ हो गई, लेकिन बिल का विरोध उन्होंने नहीं किया।
चलिए, आपने राजनीतिक दृष्टिकोण से ये बात घुमा दी जैन साहब।
लेकिन आप ये आप ये बताइए, आप ये देखिए कि इस बिल में कितने फायदे होने वाले हैं किसानों के।
इसमें सबसे बड़ा फायदा जो देखा जा रहा है वो जा रहा है,
सबसे बड़ा फायदा जो होने वाला है, देखिए मंडी का जो एक आड़ती है, जो आड़ती एक बिचौलिए का काम करने वाला है, वो बिचौलिए को इस बिल से निकाल दिया। किसान अपने फसल को कहीं भी किसी भी भाव में अपनी मर्जी से किसी को भी बेच सकता है। एक और बड़ा फायदा, एक फायदा और दिनेश जी सुनिए, जो सबसे बड़ा एक बहुत बड़ा फायदा होने वाला है, किसान जब भी फसल उगाता है उसको ये डर रहता है कि यार मैं फसल उगा रहा हूँ, कल को मौसम की वजह से किसी और वजह से मेरी फसल का नुकसान हो सकता है, मेरी फसल बर्बाद हो जाती है, और उसके बाद वो किसान कंगाली के कगार पर आ जाता है।
कैलाश जी, अगर यह बात अगर इतनी इजी होती जी।
हिंदुस्तान में ये बड़ी प्रॉब्लम है कि किसान के साथ अगर मौसम ने किसान का साथ नहीं दिया तो बेचारा किसान पूरे साल के लिए कंगाल हो जाएगा।
जी।
इस बिल में एक बहुत बड़ी बात यह आई है कि किसान अपनी फसल को उगाने से पहले, बीजने से पहले बड़ी कंपनी से करार कर लेगा, एक एग्रीमेंट कर लेगा कि जी मैं आपके नाम पे ये फसल बीज रहा हूँ और आपने ये एमएसपी से नीचे इस रेट पे ये चीज़ खरीदनी है। उसका जो नफ़ा या नुकसान होगा, अगर कोई नुकसान होता है किसान को नहीं होगा, वो उस कंपनी को होगा।
कैलाश जी, हम यही कह रहे हैं कि आपने एक तरफ एक आड़ती को हटाया तो दूसरी तरफ एक कॉर्पोरेट कंपनी भी तो बीच में ले आया आप किसान के लिए, वो डायरेक्ट तो फिर भी नहीं जुड़ा बाजार से।
नहीं, कॉर्पोरेट कंपनी कहाँ आ गई? कॉर्पोरेट कंपनी जो है वो मैन्युफैक्चरर है, प्रोसेसर है, जिसने जूस बनाना है, जो जिसने जो आपको गेहूं की जो आटा बनाना है, वो लोग हैं। कॉरपोरेटर कहाँ हैं? उन लोगों ने क्या करना, वो आगे थोड़ी सेल करते, वो लोग भी तो बनाने वाले हैं।
किसानों के विरोध में सबसे बड़ी बात यह भी है कि कॉरपोरेट सेक्टर के हाथों किसान को आज छोड़ छोड़ देने के कगार पे किया जा रहा है ये काम।
नहीं नहीं नहीं, कॉरपोरेटर के हाथ पर नहीं, किसानों को अपनी मर्जी पे छोड़ा जा रहा है।
ये जो बिल है,
पहले किसान सिर्फ और सिर्फ मंडियों पे डिपेंड करता था, मंडी में ही उसका गेहूं बिकता था, मंडी में ही उसकी फसल बिकती थी, मंडी से बाहर वो बेच ही नहीं सकता था। अब ये मंडी की मंडी की जो अनिवार्यता है उसको खत्म किया गया है।
कैलाश जी, अगर आड़ती वाकई लूटता था, मैं आपकी बात समझ रहा हूँ, लेकिन आड़ती अगर वाकई लूट रहा था तो ना तो वो आपको लूटता था ना मुझे लूटता था, वो लूटता था किसान को। हम ये कह रहे हैं कि किसान लूट रहा था आड़ती से और इसलिए यह बिल लाकर ऐसी समस्या को हटाया गया है और किसान को सीधे जोड़ दिया गया है बाजार पे कि उससे उसका उचित मूल्य उसकी फसल का मिल सके, मेहनत का मिल सके। यह बात किसान को क्यों नहीं समझ में आ रही?
बिल्कुल किसान को ये बात समझ में आ रही है, लेकिन जो लोग जिनका सेल्फ वेस्टेड इंटरेस्ट है, जो पॉलिटिकल पार्टियां हैं, जो इसके विरोध में है, उन लोगों को भड़का रहे हैं।
किसान खुद है सड़कों पर, विरोधी पार्टियों को चाहे मौका मिल गया हो।
नहीं, किसान को सड़कों, भाई साहब आप ये देखिए, आप ये देखिए, आज किसान है, अब हरियाणा सरकार में हमारे खट्टर साहब ने भी आज भी कहा है कि किसानों को किसी भी प्रकार से घबराने की ज़रूरत नहीं है। प्रधानमंत्री ने ये बात बार बार कही है, किसानों को किसी भी चीज़ से डरने की ज़रूरत नहीं है, एमएसपी पे या किसी भी चीज़ के उनका कहीं भी कोई भी वो नहीं होगा, कहीं कोई उनके ऊपर कोई दबाव नहीं डाला जाएगा। किसान अगर आज भी मंडी में जाना चाहे तो मंडी में जाए, कौन मना कर रहा है? मंडी को बंद थोड़ा किया है, मंडी की व्यवस्था एज it is लागू रहेगी। उनके लिए एक दरवाजा और खोल दिया गया है कि आप अगर चाहे मंडी में बेचे, चाहे आप उधर बेचे, ये जहां आपको फायदा लगता है वहां बेचो आप अपना काम, अपना सामान। कौन मना कर रहा है?
आपने हरियाणा की बात कर दी है, मैं आपको बता दूं, शायद आपको शायद ये पता हो कि jjp जो आपकी अलायंस पार्टी है भारतीय जनता पार्टी की, जिसके डिप्टी सीएम हैं, उन्होंने भी हालांकि आज ये अपना बयान दिया है कि अगर एमएसपी पे अगर वो बात नहीं आती है जिस तरह से कमिट किया जा रहा है तो मैं खुद अपने पद से इस्तीफा दूंगा अगर एमएसपी की बात नहीं मानी गई।
अगर नहीं मानी जाएगी तो, अगर क्यों नहीं मानी जाएगी?
लेकिन आज आज आप
जब सरकार ये कह रही है कि हमने एमएसपी पे हम किसी भी हालत पे कोई समझौता नहीं करेंगे, तो वो तो एक वो बात हो गई ना, अभी अगर नानो मन तेल तेल होगा ना राधा नाचेगी ना, एमएसपी पे कभी भी कोई आँच आएगी ना चौटाला जी इस्तीफा देंगे।
आप इसी इसी पार्टी का जो कि आपके घटक दल के रूप में है हरियाणा में, एनडीए सरकार में jjp, उसी पार्टी के आज विधायक ने समर्थन दे दिया है किसानों को। jjp के जो एमएलए हैं रामकरण काला जी, ये आज बाकायदा अपनी पार्टी के खिलाफ खड़े होकर सड़कों पर खड़े हैं हरियाणा में। तो क्या आप ये वाकई नहीं मानते हैं कि कहीं ना कहीं बिल में कोई ना कोई विरोधाभास है?
नहीं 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 नहीं, वो पार्टी का अपना मामला है, jjp का पार्टी पार्टी का मामला है, हमारी पार्टी का उससे कोई लेना देना नहीं है।
आप कैलाश जी नहीं, इस चीज को बहुत नहीं, ये आप अपनी एक तरफा बात रख रहे हैं, लेकिन आप देखें, मैं congress पार्टी की बात नहीं कर रहा हूं, मैं
ऐसा नहीं, देखिए आप आप देखिए, मैं एक बात मैं मैं आपको एक बात बता रहा हूं, आप इस बिल को देखो, बिल में है क्या, आप आप ये मत देखिए, ना नहीं no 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 Dinesh ji, इस बात से मैं सहमत नहीं हूँ।
हम शिवसेना congress पार्टी, आप आप समझे देखिए बात को ना मैं ममता की तृणमूल congress की बात कर रहा हूँ।
आप ऐसा नहीं है, आ, नहीं, आप आप जबरदस्ती बात मत करिए। आप ये देखो बिल में है क्या, बिल में क्या है? बिल में जो कृषि उपज व्यापारिक वाणिज्य संवर्धन और सुविधा बिल है, उसमें क्या है? प्रावधान किया गया है कि किसान अपनी उपज के दाम खुद तय करने के लिए स्वतंत्र होगा। क्या गलती है इसमें? कोई गलती नहीं है। किसान फसल मंडियों में बेचने की जो बाध्यता है, उसके ऊपर जो बाध्यता मंडियों में बेचने, वो बाध्यता खत्म की जाएगी। क्या प्रॉब्लम है? कोई प्रॉब्लम नहीं है। किसान अपनी फसल देश में कहीं भी किसी को भी किसी भी भाव पर बेच सकेगा। सब किसानों के लिए ही तो है। एक और बड़ी बात कि किसान जो है इसका डिजिटाइजेशन होगा। मंडियों में आज किसान को मंडियों में जाता है, अगर डिजिटाइजेशन होगा फसलों का, अगर ये पोर्टल पे, डिजिटल पोर्टल पे अगर ये आएगी, आपकी फसलें बिकेंगी, तो किसान को ही फायदा होने वाला है ना, किसी और को कहाँ होने वाला है। किसान को कहीं भी किसी भी तरह से कोई भी नुकसान नहीं होने वाला है। किसी भी मंडी में जो टैक्स देना पड़ता था किसान को, जो आड़ती को जो कमीशन देना पड़ता था, वो खत्म हो जाएगा। अच्छा, जो कि जो खरीदारी करने वाला है मंडियों में बहुत बहुत कई कई सालों पैसे नहीं होते थे, लोगों को मिलते थे, उसके लिए ये कर दिया गया है, ज़रूरी कर दिया गया है कि जो किसान, जो भी आदमी खरीदारी करेगा, जो भी कंपनी खरीदारी खरीदारी करेगी, तीन दिन के लिए अंदर उसका भुगतान करना पड़ेगा। तीन दिन में भुगतान भी करना पड़ेगा। आप फसल के कहीं भी किसी भी तरह से कोई नुकसान है ही नहीं। आप बिल को देखो ना, ये क्या हो रहा है सड़कों पे, इस पे क्यों देख रहे हो? बिल में क्या है?
आने वाले समय में भारतीय जनता पार्टी की क्या रणनीति है?
आप ये मानते हैं?
अगर मान लेते हैं कि आपका बिल अगर भारतीय जनता पार्टी ने, जो केंद्र सरकार ने अभी दिया है, पारित करवाया है, उसमें वाकई कोई खामियां नहीं है, तो आने वाले समय में भारतीय जनता पार्टी की क्या रणनीति रहेगी किसानों तक जाने की और यह बिल बताने की?
नहीं, किसानों तक तो अभी हम, हमने देखिए एमएसपी हम लेके आए, एमएसपी को हमने रेट बढ़ाया, एमएसपी को हमने, हमारी सरकार ने रेट बढ़ाया एमएसपी का। अब इसको एमएसपी को जो लागत मूल्य है उससे डबल करने जा रहे हैं केंद्र सरकार, उसको एमएसपी के जो रेट है उसका डबल करने जा रहे हैं। ये जो तीन बिल है ये किसानों के हित में है और किसानों के हित में हमेशा फैसले करते आई है और आगे भी किसानों के हित में फैसले होंगे, ऐसा नहीं है। किसान के लिए अगर कोई पार्टी सोचती है आज की डेट में, अगर कोई पार्टी का हित चाहती है, पार्टी की हितैषी है, तो वो है केवल भारतीय जनता पार्टी, जो सही मायने में किसानों का हित चाहती है।
चंडीगढ़ में हालांकि चलो किसान को लेकर डायरेक्ट ऐसा इन्वॉल्वमेंट नहीं है, क्योंकि चंडीगढ़ एक अलग ज्योग्राफी का, अलग प्रोफाइल का शहर है, लेकिन यहाँ पे जो फसलें आ रही हैं वो आ रही हैं आड़तियों की तरफ से। तो यहाँ पे जो हालात हैं, और आप तो चंडीगढ़ की भाजपा में सक्रिय कार्यकर्ता के रूप में अपनी सेवाएं दे रहे हैं, तो यहाँ तो आपको खिलाफत झेलनी पड़ेगी फिर, क्योंकि आपने बताया कि अब ये आड़तियों को जो किसानों को लूट रहे थे वो खिलाफत कर रहे हैं, क्योंकि उनके ऊपर सबसे बड़ी चोट है। तो देखा है तो चंडीगढ़ के आड़ती तो प्रत्यक्ष रूप से इसमें कहीं ना कहीं उनको तो डेंट लग रहा है।
लूट देखिए, देखिए चंडीगढ़ में आड़ती के पास आती है फसल आती है, लेकिन बहुत कम आती है। लूट रहे थे नहीं, मैं ये बात बोली, मैंने बोला आड़तियों का जो कमीशन मिल रहा था, अब एक जरिया था किसान का जो माल बेचने का, जो फसल बेचने का एक जरिया था आड़ती। अब वो आड़ती की जो अनिवार्यता आड़ती को ख़त्म नहीं किया, उसकी अनिवार्यता को ख़त्म किया, उसकी बाध्यता को ख़त्म किया है। अब किसान चाहे वो आड़ती के थ्रू बेचे, किसान चाहे वो डायरेक्ट कंपनी में जाके बेचे, किसान चाहे डायरेक्ट वो फैक्ट्री में जाके बेचे। सेब के जो ग्रोअर हैं हिमाचल में, वो अगर वो अपनी सेब को किसी सेब की एप्पल जूस बनाने वाली कंपनी को बेचते हैं डायरेक्टली, तो उसमें क्या प्रॉब्लम है?
जी।
वो ज़रूरी थोड़ी है कि वो आड़ती के थ्रू जाए, वो आड़ती के थ्रू जाना चाहे आड़ती के थ्रू जाए, और वो डायरेक्ट जाना चाहे डायरेक्ट जाने पर दोनों ऑप्शन उसके लिए खुली हुई है।
तो कहीं ना कहीं आप ये कह रहे हैं कि इसमें कतई किसान विरोधी कोई भी चीज़ ऐसी शामिल नहीं है बिल के अंदर, और पूरी तरह से ये किसान,
दोनों बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल नहीं है। मैं ये कह रहा हूँ, एक रास्ता किसान के पास पहले ऑलरेडी था, एक रास्ता और खोला है हमने, एक रास्ते को डबल रास्ता किया है। इसमें तो फायदा हुआ है किसानों को, उसके लिए एक ऑप्शन बनाई है, आप इधर जाएं या इधर जाएं, आपकी मर्जी है।
तो ये विरोध क्यों?
विरोध में तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ पॉलिटिकल और वेस्टेड इंटरेस्ट शामिल है।
congress पार्टी ने अभी परसों भी उन्होंने इस बात को रखा, congress पार्टी ने कहा कि
congress तो congress तो है ही विरोध के लिए। वो एक हमारे पंजाब में एक कहावत है ना, आटा गूंदे तो क्यों हिलदी, वो हाल है congress का। ऐसे congress के तो खुद के अपने मैनिफेस्टो में था कि हम ऐसा करेंगे, ये कृषि अध्यादेश लाएंगे। कहाँ गया वो मैनिफेस्टो और कहाँ गई वो चीज़ें? विरोध विरोध के लिए कर रहे हैं वो लोग। मैं ये मानता हूँ राजनीति में विरोध होना चाहिए, लेकिन राजनीति में विरोध जो है वो एक आप अच्छी सकारात्मक विरोध होना चाहिए। विरोध करने के लिए विरोध करना कोई अच्छी बात नहीं है।
कैलाश जी, लेकिन आज लाखों की संख्या में, हजारों की संख्या में किसान सड़कों पर आया हुआ है। पॉलिटिकल पार्टीज को हम अलग रख भी दिए अगर
दो तीन दिन में सारा ठीक हो जाएगा, दो तीन दिन में सारा ठीक हो जाएगा।
जादू, भारतीय जनता पार्टी को जादू लेके आ रही है।
किसानों को समझ में नहीं नहीं किसानों को समझ में आ जाएगा असलियत क्या है। जब हम लोग ये बता रहे हैं ना, आप लोग लिए कह रहे हैं कि सच्चाई क्या है, जब उनके सामने आ जाएगा तो सब ठीक ठाक हो जाएगा। किसानों को भी लगेगा नहीं ये तो गलत कर रहे थे हम लोग, हमारे लिए तो एक रास्ता और खुला है, ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा, चिंता मत करिए आप।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वादा किया था कि 2022 तक किसानों की आय को दोगुना करना है। माना यह जा रहा है कि किसान का, किसान पे जो ये कृषि विधेयक लाया गया है, ये किसानों की उसी आमदनी को 2022 तक डबल करने का एक प्रारूप माना जा सकता है, शुरुआती दौर माना जा सकता है। इसी पे ही चर्चा करते हुए आज कैलाश जैन, भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता, आज हमारे साथ चंडीगढ़ से मौजूद थे, जिन्होंने इस कृषि विधेयक के ऊपर जो विरोधाभास प्रकट किया जा रहा है या जो किसानों को साथ लेकर उन्हें बरगलाकर जो भोले भाले किसान को अपनी बातों में उलझाकर पॉलिटिकल पार्टियां अपना राजनीतिक उल्लू सीधा कर रही हैं, यह उससे ज़्यादा और कोई भी एजेंडा इससे बड़ा नहीं था। यह कहना था आज हमारे साथ उपस्थित स्टूडियो में कृषि विधेयक पर चर्चा करते हुए कैलाश जैन, भारतीय जनता पार्टी चंडीगढ़ के प्रदेश प्रवक्ता के रूप में आज हमारे साथ इस पर डिस्कस कर रहे थे। देखते रहिए Arth Parkash TV. धन्यवाद।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।